मेरे पहरे देश भाचियों, आज मैं आपको एक और दिल्चस्प बात भी बताना चाहता हूँ। कुछ दिन पहले सोशल मिडिया पर एक अधभूत क्रेश दिखा। अमेरिका ने हमें सो से जादा दुरलब और प्राचीन कलाकृतियां वापस लवटाई हैं। इस खबर के सामने आने के बाद सोशल मिडिया पर इन कलाकृतियों को लेकर खुब चर्चा हुई। युवाओं में अपनी विरासत के प्रति गर्व का भाव दिखा। भारत लवटी ये कलाकृतियां डाई हजार साल से लेकर डाई सो साल तक पुरानी हैं। आपको यह भी जानकर खुशी होगी कि इन दुरलब चीजों का नाता देश के अलग-अलग शेत्रों से हैं। ये टेरकोटा, स्टोन, मेटल और लकडी के इस्तमाल से बनाई गई हैं। इन में से कुछ तो ऐसी हैं जो आपको आश्री से भर देगी। आप इने देखेंगे तो देखते ही रह जाएंगे। इन में ग्यारवी सताब्दी का एक खुबसुरत सेंड, स्टोन, स्कल्प्चर भी आपको देखने को मिलेगा। इन्रुत्य करती हुई एक अफसरा की कलाकृती हैं। जिसका नाता मध्यप्रदेश से हैं। चोल युक की कई मुर्तियों भी इन में शामिल हैं। देवी और भगवान मुर्गन की प्रतिमाये तो बाहरवी सताब्दी की हैं। और तमिल्नाडू की वैभव साली संस्कृती से जुड़ी है। भगवान गणेश की करीब एक हजार वर्ष पुरानी कांसे की प्रतिमा भी भारत को लोटाई गई हैं। ललितासन में बैठे उमा महेश्वर की एक मुर्ति ग्यारवी सताब्दी की बताई जाती हैं। जिसमें वे दोनों नंदी परासिन हैं। पत्थरों से बनी जेन तिर्थरकरों की दो मुर्तियां भी भारत वापिस आई हैं। भगवान सुर्यदेव की दो परतिमाय भी अपमन महोलेंगी हैं। इन में से एक सैंस्टोन से बनी हैं। वापस लोटाई गई चीजों में लकडी से बना एक पैनल भी हैं। जो समुद्र मंथन की कथा को सामने लाता है 16-17 सदी के इस पैनल का जुडाव दक्षिन भारत से हैं साथियों यहां मैंने तो बहुत कभी नाम दिये हैं जिब की देखे तो यह लिस्ट बहुत लंबी है मैं अमरीकी सरकार का अभार करना चाहूंगा जिनों ने हमारी इस बहुमुल्य विरासत को लोटाया है 2016 और 2021 में भी जब मैंने अमेरिका की यातरा की थी तब भी कई कलाकुर्तिया भारत को लोटाई गई थी मुझे विश्वास है कि ऐसे प्रयासों से हमारी सांसकुर्तिक धरोहरों की चोरी रोकने को इस बात को लेकर के देश भर में जागरूता बढ़ेगी इससे हमारी समर्द विरासत से देश वाचों का लगाओ भी और गहरा होगा